नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का exam_achievement में, जिसका कि नया नाम है अब शिक्षा प्रवाह। ऐसी शिक्षा जो लगातार बहती रहे, बढ़ती रहे और पहुँचाए हमें हमारी मंजिल तक। तो दोस्तों, मैं करुणा शिक्षा प्रवाह में आज की वीडियो में लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ के HISTORY सब्जेक्ट के स्टूडेंट्स के लिए उनका चैप्टर नंबर 13 महात्मा गांधीऔरराष्ट्रीयआंदोलन का solution. तो दोस्तों, ये वाला जो solution है आपके सेकेंड टर्म बोर्ड एग्जाम के पैटर्न पर बेस्ड है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। आशा की जाएगी कि इनमें से कुछ क्वेश्चंस आपके बोर्ड एग्जाम में आएँ और आपको हेल्पफुल रहे ये वाली वीडियो। तो दोस्तों, शुरू करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। तो फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है आपका, महात्मा गांधी ने स्वयं को सामान्य लोगों के जैसा दिखाने के लिए क्या किया? देख लेते हैं इसका आंसर। तो महात्मा गांधी ने स्वयं को सामान्य लोगों जैसा दिखाने के लिए बहुत से कदम उठाए। गांधी जी ने भारत की जनता की दशा को सुधारने के लिए लगभग एक वर्ष तक देश के विभिन्न भागों में भ्रमण किया। गांधी जी की प्रथम महत्वपूर्ण सार्वजनिक उपस्थिति जो थी वो फरवरी 1916 में थी और बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के उद्घाटन समारोह में थी। तो गांधी जी ने समारोह में उपस्थित भद्रजनों व अनुपस्थित गरीबी अनुपस्थित लाखों गरीबों के मध्य दिन प्रतिदिन बढ़ती हुई आर्थिक विषमता के प्रति यहाँ पर चिंता व्यक्त की। समारोह में बोलते हुए गांधी जी ने कहा, हमारी मुक्ति केवल किसानों के माध्यम से ही हो सकती है। ना तो वकील, ना डॉक्टर और ना ही जमींदार इसे सुरक्षित रख सकते हैं। इस प्रकार गांधी जी ने यह स्पष्ट कर दिया था कि वे भारतीय राष्ट्रवाद के विकास में संपूर्ण भारतीय जनता को साथ लेकर चलना चाहते हैं। 1922 ईस्वी तक गांधी जी जन नेता बन चुके थे। सामान्य जन गांधी जी के प्रशंसक बन गए थे और उन्हें सम्मानपूर्वक महात्मा गांधी कहने लगे थे। महात्मा जी अन्य नेताओं के समान ना तो जनसमूह से अलग रहते थे और ना ही उनकी तरह सूट बूट पहना करते थे। उनकी वेशभूषा सामान्य लोगों के जैसी ही हुआ करती थी। गांधी जी सामान्य लोगों के जैसी भाषा बोलते थे, उनके जैसे कपड़े पहनते थे। सामान्य जनों के साथ गांधी जी की पहचान उनके वस्त्रों से विशेष रूप से झलकती थी। उल्लेखनीय है कि अन्य राष्ट्रवादी नेता पाश्चात्य शैली के सूट अथवा भारतीय बंगला जैसे औपचारिक वस्त्रों को धारण करते थे, किंतु गांधी जी की वेशभूषा अत्यधिक सीधी सादी थी। वे जन सामान्य के माध्यम से एक साधारण सी धोती पहने रहते थे। 1921 ईस्वी में दक्षिण भारत की यात्रा के दौरान गांधी जी ने अपना सिर भी मुंडवा लिया था और गरीबों के साथ तादात्म्य स्थापित करने के लिए सूती वस्त्र पहनने लगे थे। वे प्रतिदिन कुछ समय चरखा चलाने में भी व्यतीत करते थे। उल्लेखनीय है कि पारंपरिक भारतीय समाज में ऊंची जातियां सूत कताई के कार्य को अच्छा नहीं समझती थी। जन सामान्य के प्रति गांधी जी का दृष्टिकोण अत्यधिक सहानुभूतिपूर्ण था। उनकी सीधी सादी जीवन शैली व हाथों से काम करने के प्रति उनका लगाव उन्हें जन सामान्य के बहुत अधिक निकट ले आया था। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की। तो क्वेश्चन नंबर 2 है, किसान महात्मा गांधी को किस तरह से देखते थे?
इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, किसान गांधी जी को अपना मसीहा और अनेक लोकोपकारी और चमत्कारी शक्तियों से संपन्न समझते थे। गांधी जी की चमत्कारिक शक्तियों के विषय में स्थान स्थान पर अनेक प्रकार की अफवाहों का प्रसार हो रहा था। कुछ स्थानों पर जनसामान्य का यह विश्वास बन गया था कि राजा ने उन्हें किसानों के कष्टों को दूर करने तथा उनकी समाधान, समस्याओं का समाधान करने के लिए भेजा है। उनके पास इतनी शक्ति थी कि वे सभी अधिकारियों के निर्देशों को अस्वीकृत कर सकते थे। कुछ अन्य स्थान पर गांधी जी की शक्तियों को अंग्रेज बादशाह से भी अधिक बताया गया और दावा किया गया कि उनके आगमन से औपनिवेशिक शासक भयभीत होकर स्वतः ही भाग जाएंगे। इस प्रकार की अफवाहें भी जोर पकड़ने लगीं कि किसी में भी गांधी जी का विरोध करने की शक्ति नहीं है और उनका विरोध करने वालों को भयंकर परिणाम भुगतने पड़े थे। अनेक ग्रामों में यह अफवाह थी कि गांधी जी की आलोचना करने वालों को के घरों में रहस्यमय ढंग से गिर गए थे अथवा खेतों में खड़ी उनकी हरी भरी फसल बिना किसी कारण के नष्ट हो गई थी। भारतीय जनसंख्या के एक विशाल भाग का निर्माण करने वाले किसान गांधी जी की सात्विक जीवन शैली और उनके द्वारा ग्रहण किए गए धोती और चरखा जैसे प्रतीकों से बहुत प्रभावित थे। किसानों में गांधी जी को गांधी बाबा, गांधी महाराज अथवा महात्मा जैसे अनेक नामों से बुलाया जाता था। वे उन्हें अपने उद्धारक मानते थे और उनका विश्वास था कि गांधी जी ही उन्हें भू राजस्व की कठोर दरों तथा ब्रिटिश अधिकारियों की दमनात्मक गतिविधियों से बचा सकते हैं। वे उनकी मान मर्यादा के रक्षक हैं तथा उनकी स्वायत्तता उन्हें वापस दिला सकते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन है, नमक कानून स्वतंत्रता संघर्ष का महत्वपूर्ण मुद्दा क्यों बन गया था? तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि नमक सभी लोगों की एक जैसी ही ज़रूरत है। तो आंसर देख लेते हैं पहले इसका। नमक एक बहुमूल्य राष्ट्रीय संपदा थी जिस पर औपनिवेशिक सरकार ने अपना अधिकार, एकाधिकार स्थापित कर लिया था। गांधी जी की दृष्टि में यह एकाधिकार एक प्रकार से चौतरफा अभिशाप था। यह जनसामान्य को एक महत्वपूर्ण सुलभ ग्राम उद्योग से ही वंचित नहीं कराता था, अपितु प्रकृति द्वारा बहुत आयात में उत्पादित संपदा का भी विनाश करता था। इसलिए गांधी जी ने औपनिवेशिक शासन के विरोध के लिए नमक का प्रतीक रूप में चुनाव किया और शीघ्र ही नमक कानून स्वतंत्रता संघर्ष का एक महत्वपूर्ण मुद्दा बन गया। और इसके प्रमुख कारण थे, नंबर एक, नमक कानून ब्रिटिश भारत के सर्वाधिक घृणित कानूनों में से एक था। इसके अनुसार नमक के उत्पादन और विक्रय पर राज्य का एकाधिकार स्थापित था। सेकंड है, जनसामान्य नमक कानून को घृणा की दृष्टि से देखता था। प्रत्येक घर में नमक भोजन का एक अपरिहार्य अंग था, किंतु भारतीयों द्वारा घरेलू प्रयोग के लिए भी स्वयं नमक बनाए जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया था। नमक कानून के कारण भारतीयों को विवशतापूर्वक दुकानों से ऊंचे मूल्यों पर नमक खरीदना पड़ रहा था।
पॉइंट नंबर तीन, नमक पर राज्य का एकाधिकार अत्यधिक अलोकप्रिय था। जनसामान्य में इस कानून के प्रति असंतोष व्याप्त था। पॉइंट नंबर फोर, नमक उत्पादन पर सरकार के एकाधिकार ने लोगों को एक महत्वपूर्ण किंतु सरलतापूर्वक उपलब्ध ग्राम उद्योग से वंचित कर दिया था। तो दोस्तों, अब आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर, जो है राष्ट्रीय आंदोलन के अध्ययन के लिए अखबार महत्वपूर्ण स्रोत क्यों है? तो क्यों है, बात कर लेते हैं। सबसे पहला कारण है, अंग्रेज एवं विभिन्न भारतीय भाषाओं में छपने वाले समकालीन समाचार पत्रों में राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित सभी घटनाओं का विवरण मिल जाता है। सेकंड, समाचार पत्रों से राष्ट्रीय आंदोलन के नेताओं के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। थर्ड, समाचार पत्रों से राष्ट्रीय आंदोलन के प्रति ब्रिटिश सरकार के दृष्टिकोण का पता लगता है। पॉइंट नंबर फोर, समाचार पत्रों द्वारा महात्मा गांधी की गतिविधियों पर नजर रखी जाती थी क्योंकि गांधी जी से संबंधित समाचारों को विस्तृत रूप से प्रकाशित किया जाता था। अतः समाचार पत्रों से विशेष रूप से गांधी जी और राष्ट्रीय आंदोलन के विषय में महत्वपूर्ण सूचनाएं प्राप्त हो जाती थीं। Point number five, point number five, समाचार पत्रों से यह भी पता लगता है कि जनसामान्य की राष्ट्रीय आंदोलन तथा गांधी जी के विषय में क्या धारणा थी। पॉइंट नंबर सिक्स, समाचार पत्रों से राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित महत्वपूर्ण घटनाओं एवं नेताओं के विषय में पक्ष और विपक्ष दोनों के विचार मिलते हैं। अतः इनकी सहायता से राष्ट्रीय आंदोलन के निष्पक्ष अध्ययन में महत्वपूर्ण सहायता मिलती है, किंतु यह याद नहीं रखना चाहिए कि यह भी याद रखना चाहिए कि समाचार पत्रों में प्रकाशित विवरण अनेक पूर्वाग्रहों से युक्त होते थे। समाचार पत्र प्रकाशित करने वालों की अपनी राजनीतिक विचारधाराएं थीं और विश्व के प्रति उनका अपना खुद का दृष्टिकोण था। उनके विचार के आधार पर ही विभिन्न विषयों को प्रकाशित किया जाता था तथा घटनाओं की रिपोर्टिंग की जाती थी। इसलिए लंदन से प्रकाशित होने वाले समाचार पत्रों के विवरण भारतीय राष्ट्रवादी समाचार पत्रों में छपने वाले विवरणों के समान बिल्कुल भी नहीं हो सकते थे। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर, चरखे को राष्ट्रवाद का प्रतीक क्यों चुना गया? देख लेते हैं इसका आंसर। तो गांधी जी चरखे को एक आदर्श समाज के प्रतीक के रूप में देखते थे। वे प्रतिदिन अपना कुछ समय चरखा चलाने में व्यतीत करते थे। उनका विचार था कि चरखा गरीबों को पूरक आमदनी प्रदान करके उन्हें आर्थिक दृष्टि से स्वावलंबी बना सकता है। उन्होंने तेरह नवंबर 1924 ईस्वी को यंग इंडिया में लिखा था, मेरी आपत्ति मशीन के प्रति सनक से है। यह सनक श्रम बचाने वाली मशीन के लिए है। ये तब तक ये तब तक श्रम बचाते रहेंगे जब तक कि हजारों लोग बिना काम के और भूखे भूख से मरने के लिए सड़कों पर ना फेंक दिए जाएं। मैं मानव समुदाय के किसी एक हिस्से के लिए नहीं अपितु सभी के लिए समय और श्रम बचाना चाहता हूँ। मैं धन का केंद्रीकरण कुछ ही लोगों के हाथों में नहीं अपितु सभी के हाथों में करना चाहता हूँ। गांधी जी ने 17 मार्च 1927 को यंग इंडिया में लिखा था, खद्दर मशीन को नष्ट नहीं करना चाहता अपितु यह इसके प्रयोग को नियमित करता है और इसके विकास को नियंत्रित करता है। यह मशीनरी का प्रयोग सर्वाधिक गरीब लोगों के लिए उनकी अपनी झोपड़ियों में करता है। पहिया अपने आप में ही मशीन का उत्कृष्ट नमूना है। वास्तव में चरखे के साथ गांधी जी भारतीय राष्ट्रवाद की सर्वाधिक स्थायी पहचान बन गए थे। वे अन्य राष्ट्रवादियों को भी चरखा चलाने के लिए प्रोत्साहित करते थे। चरखा जनसामान्य से संबंधित था और आर्थिक प्रगति का प्रतीक भी था, इसलिए इसे राष्ट्रवाद के प्रतीक के रूप में भी चुना गया। अभी हमको एक छोटा सा निबंध लिखना है जिसके वर्ड होंगे ढाई सौ से तीन सौ। तो क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध कैसे था? तो एक तरह का प्रतिरोध था और किन कारणों से था? तो सबसे पहला कारण है, असहयोग आंदोलन एक तरह का प्रतिरोध इसलिए था क्योंकि ब्रिटिश सरकार द्वारा थोपे गए रोलेट एक्ट जैसे कानून के वापस लिए जाने के कारण, वापस नहीं लिए जाने के कारण जन आक्रोश या प्रतिरोध अभिव्यक्ति का लोकप्रिय माध्यम हो गया था उन दिनों के लिए। सेकंड पॉइंट है, असहयोग आंदोलन इसलिए भी प्रतिरोध आंदोलन था क्योंकि राष्ट्रीय नेता उन अंग्रेज अधिकारियों को कठोर दंड दिलाना चाहते थे जो अमृतसर के जलियांवाला बाग में शांतिपूर्ण प्रदर्शन में शामिल प्रदर्शनकारियों पर होने वाले अत्याचार के उत्तरदायी थे। उन्हें सरकार ने कई महीनों के बाद भी किसी प्रकार का दंड नहीं दिया था। पॉइंट नंबर थ्री है, असहयोग आंदोलन इसलिए भी प्रतिरोध था क्योंकि यह खिलाफत आंदोलन को सहयोग करके देश के दो प्रमुख धार्मिक समुदाय हिंदू और मुसलमानों को मिलाकर औपनिवेशिक शासन के प्रति जनता के असहयोग को अभिव्यक्त करने का माध्यम था। पॉइंट नंबर फोर, असहयोग आंदोलन इसलिए भी प्रतिरोध था क्योंकि इसके द्वारा सरकारी नौकरियाँ, उपाधियों, अवैतनिक पदों, सरकारी अदालतों, सरकारी संस्थाओं आदि का बहिष्कार किया जाना था। विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करके सरकार द्वारा आयोजित चुनावों में भाग न लेकर सरकारी करों का भुगतान न करके तथा सरकारी कानूनों की शांतिपूर्ण ढंग से अवहेलना करके ब्रिटिश शासन के प्रति अपना प्रतिरोध प्रकट करना चाहते थे। पॉइंट नंबर फाइव, असहयोग आंदोलन ने सरकारी अदालतों का बहिष्कार करने के लिए सर्वसाधारण और वकीलों का आह्वान किया। गांधी जी के इस आह्वान पर वकीलों ने अदालतों में जाने से मना कर दिया। पॉइंट नंबर सिक्स, इस व्यापक लोकप्रिय प्रतिरोध का प्रभाव अनेक कस्बों और नगरों में कार्यरत श्रमिक वर्ग पर भी पड़ा। वे हड़ताल पर चले गए। जानकारों के अनुसार सन 1921 में तीन सौ छियानवे हड़तालें हुई, जिसमें छः लाख श्रमिक शामिल थे और इससे तीन लाख कार्य दिवसों की हानि हो गई थी। पॉइंट नंबर सेवन, असहयोग आंदोलन का प्रतिरोध देश के ग्रामीण क्षेत्र में भी दिखाई दे रहा था। उदाहरण के लिए उत्तरी आंध्र प्रदेश पहाड़ी जनजातियों ने वन्य कानूनों की अवहेलना कर दी, अवध के किसानों ने कर नहीं चुकाया, कुमाऊं के किसानों ने औपनिवेशिक अधिकारों का सामान ढोने से साफ मना कर दिया। इस आंदोलन को कभी-कभी स्थानीय राष्ट्रवादी नेतृत्व की अवज्ञा करते हुए भी देखा गया। इस प्रकार यह कहना उचित ही होगा कि असहयोग आंदोलन का प्रमुख उद्देश्य औपनिवेशिक शासन का प्रतिरोध करना था। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे।
गोलमेज सम्मेलन में हुई वार्ता से कोई नतीजा क्यों नहीं निकल पाया था? तो इसका आंसर होगा, इतिहास के रिकॉर्ड के अनुसार ब्रिटिश सरकार ने 1930 से लेकर 1931 तक गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया था। पहली गोलमेज वार्ता लंदन में नवंबर 1930 में आयोजित की गई थी, जिसमें देश के प्रमुख नेता शामिल नहीं हुए थे और इसका कारण था कि बैठक निरर्थक साबित हुई। इस गोलमेज की विफलता पर भारतीय इतिहास के विख्यात विद्वान लेखक प्रोफेसर विपिन चंद्र जी का कहना है कि गांधी जी सॉरी कि गांधी जी लोगों के हृदय पर भगवान राम की तरह उस समय राज करते थे। जब राम ही लंदन में होने वाली सभा में नहीं पहुँचे तो रामलीला कैसे हो सकती थी। सरकार भी जानती थी कि बिना प्रमुख नेताओं के लंदन में गोलमेज बुलाना निरर्थक होगा, अतः सरकार ने द्वितीय गोलमेज सम्मेलन की तैयारी शुरू कर दी। वायसराय लॉर्ड इरविन ने जनवरी 1931 में ही महात्मा गांधी को जेल से रिहा कर दिया। अगले ही महीने वायसराय इरविन के साथ गांधी जी की कई लंबी बैठकें हुईं। इन्हीं बैठकों के बाद गांधी इरविन समझौते पर सहमति बनी, जिसकी शर्तों में सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस लेना, सारे कैदियों की रिहाई और तटीय क्षेत्रों में नमक उत्पादन की अनुमति देना आदि शर्तें भी शामिल थीं। रेडिकल राष्ट्रवादियों ने इस समझौते को द्वितीय गोलमेजन की तैयारी के लिए सही वातावरण तैयार करने वाला नहीं मानकर गांधी जी की भी आलोचना की, क्योंकि ब्रिटिश सरकार से भारतीयों के लिए राजनीतिक स्वतंत्रता का आश्वासन हासिल करने में गांधी जी विफल रहे थे। यहाँ हमें याद रखना चाहिए कि लाहौर में रावी नदी के किनारे पर हुए वार्षिक अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस और राष्ट्रवादियों ने पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करने का लक्ष्य घोषित कर दिया था। गांधी जी को इस संभावित और घोषित लक्ष्य प्राप्ति के लिए वार्ताओं का आश्वासन मिला था। वस्तुतः भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलन को जारी किए लगभग 46 वर्ष हो चुके थे, जो कि अठारह सौ पचासी से शुरू हो चुका था। अब लोग पूर्ण स्वतंत्रता का वायदा विदेशी सरकार से चाहते थे। जो भी हो, दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में आखिर में ब्रिटेन की राजधानी लंदन में हुआ। उसमें महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की ओर से प्रतिनिधित्व और नेतृत्व कर रहे थे। गांधी जी का कहना था कि उनकी पार्टी पूरे भारत का प्रतिनिधित्व करती है। इस दावे को तीन पार्टियों ने खुली चुनौती दे दी। पहली थी मुस्लिम लीग। उनका कहना था कि भारत में मुस्लिम असल अल्पसंख्यकों के हित में काम करती है। सेकंड थी पाँच सौ छप्पन रजवाड़ों का दावा था कि कांग्रेस का उनके नियंत्रण वाले भूभाग पर कोई अधिकार नहीं है। तीसरी चुनौती दी थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने। वो बहुत बड़े वकील और विचारक थे जो कि दलितों के नेता थे। उन्होंने कहा कि वो दलितों का प्रतिनिधित्व करते हैं। महात्मा गांधी और कांग्रेस पार्टी देश के तथाकथित दलित समझी और कही जाने लगी, नीच जातियों का प्रतिनिधित्व बिल्कुल भी नहीं कर रहे थे। परिणाम स्वरूप यह हुआ, हर दल और नेता अपने अपने पक्ष, विचार, तर्क और मांगे रखते रहे, जिसका कुल मिलाकर नतीजा शून्य के रूप में सामने आ गया। गांधी जी जैसे ही जहाज से बम्बई उतरे तो उन्होंने कहा, मैं खाली हाथ लौट आया हूँ और सरकार के अड़ियल रवैये के बाद हमें दोबारा से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करना पड़ेगा, और उन्होंने ऐसा ही किया।
भारत में नए वायसराय लॉर्ड विलिंगडन को गांधी जी से बिल्कुल भी हमदर्दी नहीं थी। उसने एक निजी पत्र में स्पष्ट रूप से इस बात की पुष्टि कर दी थी। विलिंगडन ने लिखा था कि अगर गांधी ना होता तो यह दुनिया वाकई बहुत खूबसूरत होती। वह जो भी कदम उठाता है उसे ईश्वर की प्रेरणा का परिणाम कहता है, लेकिन असल में उसके पीछे एक गहरी राजनीतिक चाल होती है। देखता हूँ कि अमेरिकी प्रेस उसे गजब का आदमी बताती है, लेकिन सच यह है कि हम निहायत अव्यवहारिक, रहस्यवादी और अंधविश्वासी जनता के बीच रह रहे हैं जो गांधी को भगवान मान बैठी है। इसी के साथ सवर्ण अवज्ञा आंदोलन तीसरे और अंतिम चरण में अगस्त 1933 से नौ महीने तक चलता रहा। गांधी जी के सहित अनेक प्रमुख नेता बंदी बना लिए गए। 1934 में निरुत्साहित जनता को देखकर गांधी जी ने इस आंदोलन को बंद कर दिया। भारत में जिन दिनों गांधी जी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन चलाया जा रहा था, ब्रिटिश सरकार ने लंदन में तीसरी गोलमेज कॉन्फ्रेंस बुलाई। इंग्लैंड की लेबर पार्टी ने इसमें भाग नहीं लिया। कांग्रेस पार्टी भी इस कॉन्फ्रेंस का बहिष्कार किया। कुछ भारतीय प्रतिनिधि जो सरकार की हाँ में हाँ मिलाने वाले थे, उन्होंने इस सम्मेलन में भाग लिया। सम्मेलन में लिए गए निर्णयों को श्वेत पत्र के रूप में प्रकाशित किया गया और फिर इसी आधार पर 1935 का गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एक्ट भी पास कर दिया गया। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट को, जो है महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय आंदोलन के स्वरूप को किस तरह से बदल डाला। तो 1919 से उन्नीस सौ सैंतालीस के काल का भारतीय इतिहास में विशेष स्थान है। इसी काल में एक महान विभूति महात्मा गांधी ने सत्य और अहिंसा पर आधारित सत्याग्रह, असहयोग और सविनय अवज्ञा जैसे अस्त्र शस्त्रों के साथ भारतीय रणनीति में प्रवेश किया और शीघ्र ही राष्ट्रीय आंदोलन के कर्णधार बन गए। उन्नीस सौ उन्नीस में स्वतंत्रता प्राप्ति तक महात्मा गांधी ही भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के केंद्र बिंदु बने रहे। गांधी जी ने नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन का स्वरूप परिवर्तित हो गया, इसे जन संघर्ष के रूप में धारण कर लिया गया। जनवरी 1915 में गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से लौट आए थे। दक्षिण अफ्रीका के संघर्ष ने गांधी जी को भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के नेतृत्व संभालने के लिए तैयार कर दिया था। दक्षिण अफ्रीका में प्राप्त की गई सफलताओं ने यह स्पष्ट कर दिया कि शांतिपूर्ण अवज्ञा और सत्याग्रह के द्वारा दोनों विरोधी पक्षों के आंदोलन की मांगों को स्वीकार करने के लिए बाध्य किया जा सकता है। दक्षिण अफ्रीका में दीनहीन भारतीयों पर होने वाले अन्यायों के विरुद्ध संघर्षशीलता ने गांधी जी को विश्वास दिला दिया कि भारतीय जनता भारतीय जनता को देश की स्वतंत्रता जैसे महान उद्देश्य के लिए अंग्रेजों के विरुद्ध प्रबल संघर्ष छेड़ने और इस हेतु बलिदान देने के लिए तत्पर किया जा सकता है। दक्षिण अफ्रीका में प्राप्त की गई सफलताओं ने जनशक्ति के महत्व को स्पष्ट कर दिया। अतः भारत लौटने पर गांधी जी ने देश की बहुसंख्यक कृषक जनता को भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की ओर आकर्षित किया और उसे भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा से जोड़ा। दक्षिण अफ्रीका में गांधी जी ने सत्य और अहिंसता अहिंसा के सिद्धांतों पर आधारित सत्याग्रह नामक नवीन संघर्ष प्रणाली का विकास किया। सत्याग्रह का शाब्दिक अर्थ है सच्चाई पर दृढ़तापूर्वक अड़े रहना।
गांधी जी का संपूर्ण जीवन दर्शन, सत्य और अहिंसा के सिद्धांतों पर आधारित था। वह अहिंसा को प्रेम का स्वरूप मानते थे। उनको विश्वास था कि अहिंसा में सभी समस्याओं के निराकरण की अद्भुत शक्ति विद्यमान है। गांधी जी की दृष्टि में अहिंसा कायरता और दुर्बलता की नहीं, अपितु वीरता, दृढ़ता और निडरता की प्रतीक है। केवल निडर, वीर और दृढ़ प्रतिज्ञ व्यक्ति ही इसका भली भांति प्रयोग कर सकता है। गांधी जी की कथनी और करनी में कोई अंतर नहीं था। वह सिद्धांत की अपेक्षा व्यवहार पर अधिक बल देते थे और साधनों की पवित्रता और श्रेष्ठता में विश्वास करते थे। उनका विचार था, अच्छे साध्य की प्राप्ति के लिए साधन भी श्रेष्ठ होने चाहिए। गांधी जी का जनसामान्य की संघर्ष शक्ति में दृढ़ विकास था। वे साम्राज्य की शक्ति का सामना मूल जनशक्ति के द्वारा करना चाहते थे। उनका विचार था, केवल जमींदारों, डॉक्टरों अथवा वकीलों के प्रयत्नों से देश को आज़ाद नहीं कराया जा सकता। देश की स्वतंत्रता के लिए जनसामान्य को राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा में लाना नितांत आवश्यक है। वे महिलाओं को पुरुषों के समान अधिकार प्रदान करना चाहते थे और उन्हें राष्ट्रीय आंदोलन की मुख्य धारा में सम्मिलित करना चाहते थे। हिंदू मुस्लिम एकता, छुआछूत विरोधी संघर्ष और देश की महिलाओं की सामाजिक स्थिति को सुधारना गांधी जी के तीन महत्वपूर्ण लक्ष्य थे। गांधी जी ने सत्याग्रह और सविनय अवज्ञा के सिद्धांत पर आधारित संघर्ष की अपनी नवीन विधि का प्रयोग करके राष्ट्रीय आंदोलन को जनसामान्य का आंदोलन बना दिया। 1917-18 ईस्वी की अवधि में गांधी जी ने चंपारण और खेड़ा के सत्याग्रहों में भाग लिया तथा अहमदाबाद के मील मजदूरों की मांगों के समर्थन में संघर्ष भी किया। एक अगस्त 1920 ईस्वी को गांधी जी ने औपनिवेशिक प्रशासन के विरुद्ध असहयोग आंदोलन प्रारंभ कर दिया। मार्च 1930 ईस्वी को उन्होंने विरोध के प्रतीक के रूप में नमक का चुनाव करके सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ कर दिया। अगस्त 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करके अंग्रेजों को भारत छोड़ने के लिए विवश कर दिया। गांधी जी के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में सक्रिय भाग लेने वाले भारतीय राष्ट्रवाद का स्वरूप प्रवर्तित होने लगा। हमें याद रखना चाहिए कि गांधी जी के जन अनुरोध में किसी भी प्रकार का छल कपट नहीं था। उनके कुशल संगठनात्मक गुणों ने भारतीय राष्ट्रवाद को आधार को और अधिक व्यापक बनाने में उल्लेखनीय योगदान दिया। भारत के भिन्न भिन्न भागों में कांग्रेस की नई शाखाओं को खोला गया। रजवाड़ों अर्थात देसी राज्यों में राष्ट्रवाद को प्रोत्साहन देने के लिए प्रजामंडलों की स्थापना की गई। गांधी जी ने राष्ट्रवादी भावनाओं के प्रचार तथा राष्ट्रवादी संदेश के संसार के लिए शासकों की भाषा के स्थान पर मातृभाषा का चुनाव किया। उल्लेखनीय है कि कांग्रेस की प्रांतीय प्रांतीय समितियाँ ब्रिटिश भारत की कृत्रिम सीमाओं पर नहीं अपितु भाषाई क्षेत्र के आधार पर स्थापित की गई थीं। इन भिन्न भिन्न उपायों ने देश के दूरवर्ती भागों में राष्ट्रवाद के प्रचार में महत्वपूर्ण योगदान दिया। इनके परिणाम स्वरूप वे सामाजिक वर्ग भी राष्ट्रवाद का महत्वपूर्ण भाग बन गए।
जो अभी तक इससे अछूते रहे थे। किसानों, श्रमिकों और कारीगरों ने हजारों की संख्या में राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेना प्रारंभ कर दिया। गांधी जी के नेतृत्व में छेड़े गए असहयोग आंदोलन में छोटे बड़े स्त्री पुरुष, हिंदू मुसलमान, उदारपंथी, रूढ़िवादी सभी प्रकार समान रूप से सम्मिलित हुए। इसी प्रकार सविनय अवज्ञा आंदोलन में जनसामान्य ने महत्वपूर्ण भाग लिया। दिल्ली में लगभग 1600 महिलाओं ने शराब की दुकानों पर धरना दिया। इस प्रकार भारत छोड़ो आंदोलन वास्तविक अर्थों में एक जन आंदोलन बन गया था। इसमें सामान्य भारतीयों ने लाखों की संख्या में भाग लिया। सामान्य भारतीयों के साथ साथ कुछ अत्यधिक संपन्न व्यापारी एवं उद्योगपति भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के समर्थक बन गए। वे ये बात भली भांति समझ गए कि स्वतंत्र भारत में वे लाभ उनके हो जाएंगे जो आज उनके अंग्रेज प्रतिद्वंदियों की झोली में जा रहे हैं। परिणाम स्वरूप जी डी बिरला जैसे कुछ सुप्रसिद्ध उद्योगपति राष्ट्रीय आंदोलन का खुला समर्थन करने लगे, जबकि कुछ अन्य उद्योगपति इसके मूर्ख मूक समर्थक बन गए। इस प्रकार कांग्रेस के अनुयायियों एवं प्रशासकों में गरीब, किसान एवं उद्योगपति दोनों ही सम्मिलित हो गए थे। इस प्रकार गांधी जी के नेतृत्व में राष्ट्रीय आंदोलन वास्तविक अर्थों में एक आंदोलन बन गया था। देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, निजी पत्रों और आत्मकथाओं से किसी व्यक्ति के बारे में क्या पता चलता है? ये स्रोत सरकारी ब्यौरों से किस प्रकार भिन्न होते हैं? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है दोस्तों। आंसर देखते हैं इसका। तो निजी पत्रों और आत्मकथाओं में से किसी व्यक्ति के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। इससे संबंधित व्यक्ति की विचारधारा एवं उसके जीवन चरित्र के विषय में पर्याप्त सीमा तक सही अनुमान भी लगाया जा सकता है। उदाहरण के लिए गांधी जी के पत्रों एवं उनकी आत्मकथा से गांधी जी एवं उनकी विचारधारा को समझने में महत्वपूर्ण सहायता मिलती है। व्यक्तिगत पत्रों से हमें संबंधित व्यक्ति के व्यक्तिगत विचारों का परिचय मिलता है। पत्रों में लेखक अपने क्रोध, पीड़ा, असंतोष, बेचैनी, आशाओं, हताशाओं को व्यक्त कर सकता है, किंतु सार्वजनिक वक्तव्यों में वो ऐसा नहीं कर सकता। उल्लेखनीय है कि गांधी जी द्वारा अपने पत्र हरिजन में लोगों से मिलने वाले पत्रों को प्रकाशित किया जाता था। जवाहरलाल नेहरू को राष्ट्रीय आंदोलन की अवधि में अनेक लोगों ने पत्र लिखे थे। नेहरू जी ने उन पत्रों को संकलित करके उस संकलन को a bunch of old letters यानी कि पुराने पत्रों का पुलिंदा के नाम से प्रकाशित करवा दिया था। इन पत्रों से पता चलता है कि 1920 के दशक में जवाहरलाल नेहरू समाजवादी विचारों से प्रभावित होने लगे थे। 1928 में जब वे यूरोप से भारत आए तो उन पर समाजवाद का पर्याप्त प्रभाव था। भारत आने पर जब उन्होंने जयप्रकाश नारायण, नरेंद्र देव, एन जी रंगा जैसे सुप्रसिद्ध समाजवादी नेताओं के साथ मिलकर कार्य करना प्रारंभ किया तो कांग्रेस में समाजवादियों एवं रूढ़िवादियों के मध्य एक गहरी खाई सी उत्पन्न हो गई। 1936 ईस्वी में कांग्रेस का अध्यक्ष बनने के बाद नेहरू फांसीवाद के कट्टर विरोधी हो गए और वे मजदूर एवं किसानों की मांग का समर्थन करने लगे। नेहरू के समाजवादी वक्तव्यों से कांग्रेस के रूढ़िवादी नेता इतने अधिक चिंतित थे कि उन्होंने राजेंद्र प्रसाद और सरदार पटेल के नेतृत्व में कांग्रेस वर्किंग कमेटी से त्यागपत्र दे देने की भी धमकी दी थी। इन दोनों साम्राज्यवादी विचारों से प्रभावित युवा वर्ग और रूढ़िवादी वर्ग के मध्य टकराव की स्थिति उत्पन्न होने से प्राय गांधी जी को मध्यस्थ का कार्य करना पड़ता था। इन पत्रों से कांग्रेस की आंतरिक कार्यप्रणाली तथा राष्ट्रीय आंदोलन के स्वरूप के विषय में भी महत्वपूर्ण जानकारी उपलब्ध होती है। इससे स्पष्ट होता है कि वैचारिक मतभेद होते हुए भी कांग्रेस के सभी प्रमुख नेताओं का उद्देश्य संगठन में एकता को बनाए रखना था। उल्लेखनीय है कि व्यक्ति विशेष को लिखे जाने वाले पत्र व्यक्तिगत होते हैं, किंतु कुछ रूपों में वो जनता के लिए भी होते हैं। हमें यह याद रखना चाहिए कि प्राय लोग व्यक्तिगत पत्रों में भी अपने विचारों को स्वतंत्रतापूर्वक व्यक्त नहीं कर सकते, क्योंकि उन्हें किसी भी पत्र के प्रकाशित हो जाने की आशंका बनी रहती है। आत्मकथाओं से भी किसी व्यक्ति के जीवन तथा उसके विचारों के विषय में महत्वपूर्ण जानकारी मिलती है। जब कोई व्यक्ति अपनी जीवन कथा लिखता है तो उसे आत्मकथा कहा जाता है, किंतु आत्मकथाओं के अध्ययन से किसी निष्कर्ष को निकालते हुए हम सदैव याद रखना चाहिए कि आत्मकथाओं का लेखन प्राय स्मृति के आधार पर किया जाता है। उनसे स्पष्ट होता है कि लेखक को क्या याद रहा होगा, वह किन चीज़ों को महत्वपूर्ण समझता था, क्या याद रखना चाहता था अथवा अपने जीवन को औरों की दृष्टि में किस प्रकार दिखाना चाहता था। आत्मकथा का लेखन एक प्रकार से अपनी तस्वीर को बनाना है। लेखक को आत्मकथा के लेखन में ईमानदार रहना चाहिए, किंतु हमें वह सब भी देखने का प्रयत्न करना चाहिए जिसे लेखक दिखाना नहीं चाहता। ऐसे हमें ऐसे विषयों में उसकी चुप्पी के कारणों को समझने का प्रयास करना चाहिए। सरकारी ब्यौरों में भिन्न निजता पत्रों एवं आत्मकथाओं तथा सरकारी ब्यौरों में प्राप्त भिन्नता पाई जाती है। निजी पत्रों और आत्मकथाओं में विभिन्न विचारों और घटनाओं को यथार्थ विवरण मिलता है, किंतु सरकारी ब्यौरों में विचारों एवं घटनाओं का निष्पक्ष विवरण उपलब्ध नहीं होता। हमें याद रखना चाहिए कि औपनिवेशिक शासन ऐसे तत्वों जिन्हें वे अपने विरुद्ध समझते थे पर सदैव कड़ी दृष्टि रखते थे। ऐसे तत्वों पर उनकी गतिविधियों का विस्तृत उल्लेख हमें सरकारी रिपोर्ट में देखने मिलता है, किंतु उसे निष्पक्ष नहीं कहा जा सकता। इसके प्रमुख कारण यह है कि औपनिवेशिक अधिकारी ऐसे तत्वों तथा उनकी गतिविधियों को अपने दृष्टिकोण से देखते हैं। हमें यह भी याद रखना चाहिए कि औपनिवेशिक शासन के अंतर्गत पुलिस कर्मियों व अन्य अधिकारियों द्वारा लिखे गए पत्रों एवं रिपोर्टों को गोपनीय रखा जाता था। उल्लेखनीय है कि बीसवीं शताब्दी के प्रारंभिक वर्षों से गृह विभाग द्वारा पाक्षिक रिपोर्ट जो कि हर पंद्रहवें दिन या हर पखवाड़े में तैयार की जाती थी, वो तैयार होने लगी थी। इन रिपोर्टों को स्थानीय क्षेत्रों से पुलिस से प्राप्त होने वाली सूचनाओं के आधार पर तैयार किया जाता था। इन रिपोर्टों से यह भी स्पष्ट होता है कि समकालीन औपनिवेशिक अधिकारी किसी परिस्थिति विशेष को किस प्रकार देखते और समझते थे। राजद्रोह एवं विद्रोह की संभावना स्वीकार करते हुए भी वे इन आशंकाओं को आधारहीन बताकर स्वयं को आश्वस्त करना चाहते थे। नमक सत्याग्रह के काल की पाक्षिक रिपोर्टों का अध्ययन करने से स्पष्ट होता है कि गृह विभाग यह स्वीकार करने को कदापि तैयार नहीं था कि महात्मा गांधी की गतिविधियों को व्यापक जनसमर्थन प्राप्त हो रहा था। उदाहरण के लिए पुलिस की पाक्षिक रिपोर्टों में नमक यात्रा का चित्रण एक ऐसे नाटक एवं कर्तव्य के रूप में किया जा रहा था जिसका प्रयोग ब्रिटिश शासन के विरुद्ध ऐसे लोगों को गोलबंद करने के लिए किया जा रहा था जो वास्तव में इस शासन के विरुद्ध आवाज़ उठाने के इच्छुक नहीं थे, क्योंकि वे इस शासन के अंतर्गत सुखपूर्वक जीवन व्यतीत कर रहे थे। पुलिस की पाक्षिक रिपोर्टों के अनुसार यह भारतीय नेताओं के लिए एक हताश प्रयास था। इस प्रकार सरकारी ब्यूरो के प्रत्येक विवरण को यथार्थ घटनाक्रम का वास्तविक उल्लेख नहीं माना जा सकता। वास्तव में इन विवरणों से ऐसे अफसरों की आशंकाओं एवं बेचैनियों का पता चलता है जो किसी आंदोलन को नियंत्रित कर पाने में स्वयं को असमर्थ अनुभव कर रहे थे तथा जो उसके प्रसार को लेकर अत्यधिक चिंतित थे। वे ये निर्णय लेने में असमर्थ थे कि गांधी जी को बंदी बनाया जाना चाहिए अथवा नहीं। वे ये भी नहीं समझ पा रहे थे कि गांधी जी को बंदी बनाए जाने का परिणाम क्या होगा। इस प्रकार निष्कर्ष में यह साफ कहा जा सकता है कि निजी पत्रों और आत्मकथाओं के विवरण सरकारी ब्यूरो के विवरण से अनेक रूपों में भिन्न होते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके चैप्टर नंबर थर्टीन पर बेस। आशा करती हूँ दोस्तों आपको समझ आया होगा, वीडियो आपके काम की रहेगी। तो दोस्तों इसी के साथ मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें।